बाचपा के वरिस्ट विधायक और पूर्व मंत्री घंशाम तिवाडी ने मंगलवार को मीडिया के सामने नए राजनितिक दल के संकेत देते हुए अपनी पार्टी के मुख्य मंत्री वसंदार राज्य के खिलाफ निसाना साथते हुए आरोप लगाए कि उनके और उनके पर जब से मेरे और परिवार के खिलाफ सरकार के इशारे पर काम करना शुरू किया तो मैंने भी उंके कागजके और खिलाल मेरे पास सुरुवाती खेप है लेकिन मेरे पास मुख्यमंजी वसुनराजी और उनके बेटे के कारणामों से जुड़े कुछ ऐसे दस्तवेज सामने आएं जिने देखकर मुझे भी एक बार सदमालसा लग गया कि कोई वेक्ती ऐसा भी कर सकता है तिवाडी ने यह भी कहा कि अगर कोई अधिकारी इंदस्तवेज को दबाने की कोशिस कर सकता है इसलिए इंदस्तवेज के चार सेट करवा रखें और सुरक्षित हातों में दे रखें जो समय आने पर मैं इन्हें जनता के सामने ला सकूँ प्रेशवारता में घंशाम तिवाडी ने यह भी कहा कि मेरे खिलाब आरोप प्रत्यारोप लगाए गए आरोप लगाने वालों ने शरियंदर कारी यूजना के तहट मेरे खिलाफ जाच करवाने के लिए जितना सरकारी विभागों में शिकायत भेजे सकते हैं वे भेज द रहे हैं और कितना गिर सकते हैं तिवाडी ने अफसरों से कहा कि वे नाइक जाच करें उन्हें कोई आपत्ती नहीं है लेकिन किसी के प्रभाव या लालच में आकर अव इधानिक काम करके मुझे परिशान करने की कोशिश की तो वे उनके लिए उचित नहीं होगा मुझे देश की नियाय ववस्ता पर विश्वास है और देश की नियाय ववस्ता जिंदा है कोई गलत काम किया तो वे उन्हें छोडने वाले नहीं है और ना ही उनके परिवार वालों को लोग तंत्र के जनता आदालत भी होती है राजस्तान की जनता के ऊपर किये गए इनके गंबीर आरोप अपराधों को लेकर जब मैं जनता की अदालत में जाओंगा तो इनके जवाब देते नहीं बनेगा तिवाडी ने यह भी कहा कि एक विदायक लोग सेवक की श्रेणी में नहीं आता पिछले नौ साल से मैं केवल एक सामानिय विदायक हूँ मंतरी, सरकारी, अधिकारी, मुख्यमंतरी, लोग, सेवक, किश्रेणी में आते हैं जाच उनकी भी की जानी चाहिए गंचाम तिवाडी में मीडिया के सामने यह भी कहा कि राजस्तान की सरकार 6 महीने की है इसलिए अफसरों से कहूँगा कि जो भी वे कुछ करें वे कानून के दायरे में करें और पूरी तरह से आगे पीछे का सोच विचार कर करें तिवाडी ने मुख्यमंतरी को संबोधित करते हुए कहा कि वे मुख्यमंतरी असंदराजी के द्वारा करवाई जा रहे हैं इस परकार के कामों में उत्पीडन वहने वाले नहीं हैं और ना ही किसी परकार से डरने वाले हैं वे तब से राजनीती में हैं जब शडियंतर में लगे अफसर जन्में भी नहीं होंगे मैंने अपातकाल भी देखा है और भूगा भी है मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ बलकि सत्य की लड़ाई लड़ने वाला हूँ जो वास्तों में बैमान हैं उनको परदेश से भगा कर रहूँगा मैं ही नहीं मेरे परिवार के लोग भी इस कार्य में मेरे साथ हैं वे भी किसी से डरने वाले नहीं अन्तक इनके खिलाफ लड़ेंगे और विजय सत्य की ही होगी और भी बड़ी खबरों के लिए हमसे जुड़े रहें और हमें सब्सक्राइब जरूर करें